इस वीडियो में सफेद शर्ट पहन कर अंदर जा रहे व्यक्ति को ध्यान से देखिए इसके पीछे-पीछे लाल टीशर्ट पहने खड़ा ये शक्स दाखिल होता है कुछ हलचल सी होती है और महज 20 सेकंड में ये लाल टीशर्ट वाला व्यक्ति भागता हुआ बाहर निकलता है वहीं उसके पीछे सफेद शर्ट वाला आदमी खून से लत्पत बाहर आता हुआ दिखता है गुजरात के कछ जिले के रापर से आई ये तस्वीरे आपको विचलित कर सकती है सिसी टीवी में रिकोर्ड हुई इन तस्वीरों में हत्या की पूरी वार्दात से हर कोई सन रह गया बीच बाजार में एक दलित वकील की महज 20 सेकंड में हत्या कर दी गई इस हमले में वकील देवजी भाई महिश्वरी बुरी तरह जख भी हो गय उन्हें अस्पताल में भरती कराया गया लेकिन उन्हें बचाया नहीं जा सका एक दलित अक्टिविस्ट और वकील को एक सिर्फ फिरे ब्रहमनवादी भरत जैनतीलाल रावल ने मोत के घाट उतार दिया देवजी भाई महिश्वरी पेशे से वकील थे वो इंडियन लोयर्स प्रोफेशनल असोसेशन के गुजरात अधिक्स थे देवजी दलित और बहुजन मुद्दों पर मुखर रहते थे वो बाम सेफ के सदस्य भी थे बताया जा रहा है कि देवजी भाई महिश्वरी की हत्या इसलिए की गई क्योंकि ब्रहमन जाती के जैनतिलाल रावल को ये पसंद नहीं था कि महिश्वरी ब्रहमन वाद की आलोचना करे उसे ये गवारा नहीं था कि कैसे एक दलित वाकील ब्रहमन वाद को खुली चोनोती दे रहा था मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक रावल और उसके साथ ही देवजी भाई महिश्वरी की फेस्बुक पोस्ट से भी भढ़के हुए थे तीन दिन पहले लिखी देवजी भाई महिश्वरी के आखरी पोस्ट में भी ब्रहमन वादियों की आलोचना की गई थी परिवारवालों के मुताबिक जैनतिलाल रावल कोस्ट के साथियों ने देवजी भाई महिश्वरी के हत्या के लिए बाकायदा सुपारी दी थी परिवारवालों ने कुल 9 लोगों के खिलाफ F.I.R. दर्जगराई है F.I.R. के मुताबिक भरत जैनतिलाल रावल, जैसुक लुहार, खीमज लुहार, धवल लुहार, विजय सिंग सोडा, मयूर सिंग सोडा, परवीन सिंग सोडा, अर्जुन सिंग सोडा और देवुभा सोडा को मुख्या आरोपी बनाया गया है परिवारवालों की मांग है कि सभी आरोप्यों को तुरंद गिरिवतार किया जाए आरोप्यों की जल्द गिरफ्तारी को लेकर बहुजन समाज के लोगों ने रापर में चक का जान भी किया सर्याम एक दलित की हट्या से बहुजन समाज के लोगों में जबरदस्त गुसा है इस वारदात ने गुजरात की बीजेपी सरकार पर भी गंभीर सवाल खड़े कर दिये हैं लोग पूश रही हैं कि क्या गुजरात में बदमाशों को कानून का डर नहीं रहा यूरो रिपोर्ट दशूद्र यूरो रिपोर्ट